हाई फ्रेंड दिस इस दिजय कोशिक और मैं आपका स्वागत करता हूँ मेरे चैनल वीके रियल टैक के अंदर दोस्तों आज मैं आपके लिए अन्वक्स लेके आया हूँ आई बोल मैजिकल डू डू की जोकि एक वायलेस कीबोड माउस है जोकि एक सेट में आते हैं दोस्तो से आप दोनों को चला सकते हो माउस और कीबोड को कनेक्ट करके अपने पीसी से तो आज दोस्तों उसका रिप्यू देखेंगे कि वह खरीदने लाइक है या नहीं है कैसा है आई बोल मैजिकल डू जोकि वायलेस कीबोड माउस है अच्छा है या नहीं है क्या हम उसे से अंबॉक्सिंग कर लेते हैं मैजिकल डू टू वायरलेस कीबोड माउस की तो दूस्तों इस तरह से दूस्तों आपको यह मिलेगा कीबोड माउस यह हमारा कीबोड है और दोस्तों यह मिलेगा आपको mouse इस तरीके का मिलेगा दोस्तों आपको mouse box के अंदर यह है दोस्तों black color का सुंदर सा काफी metallic color में है दोस्तों mouse तो दोस्तों यह है हमारा keyboard जिसमें eye button जो है रेड गलर के अंदर दिया हुआ जो काफी सुंदर लग रहा है दोस्तों देखने में और quality भी इस keyboard की काफी अच्छी लग रही है build quality भी काफी smooth finishing है कहीं से भी ऐसा नहीं लग रहा है कि थोड़ा सा आजीब सी quality हो quality काफी अच्छी लग रही है finishing भी काफी अच्छी है दोस्तों और जो इसका connector है वो देखते हैं किदर है वो इसके back में है दोस्तों यहां पर इसका connector है दोस्तों यह यह चोटा सा nano connector दोस्तों जो हमारे computer में या laptop के अंदर आप connect करोगे इससे दोनों ही चीज़ें चल जाएगी दोनों के लिए अलग लग आपको connector लगाने की जुरूत नहीं है एक ही connector से लग जाएगा दोस्तों इसको आप keyboard के पीछे यहां पर भी रख सकते हो दोस्तों आप इसको यहां पर mouse के अंदर भी डाल सकते हो यहां पर भी एक जंग है जहां पर आप इसको रख सकते हो बाकी बैटरी ही रहेगा कि आपकी बोर्ड के लीचे यह पर अखो यह जादा अच्छा है तो दोस्तो यह थी अन्बोक्सिंग इसमें भी बस इतना ही था इसको दोस्तों हम क्पूटर से करेक्ट करके देखते हैं औ और इस बीच हम इसके फंक्शन को जानेंगे कि इसके अंदर क्या-क्या फंक्शन हैं इस वाइरलेस की बोर्ड माउस के अंदर जो फंक्शन आते हैं उसमें से पहला है कि यह 2.4 गिगा हार्ड वाइरलेस ट्रांस्मिशन के साथ आता है दूसरों सेकिंड स्मार्ट ओटो ल कि इसके लिगवार्णिक के साथ आता है नेनो ट्रांस्मिशन है और 529 ग्राम का दोस्तों की बोर्ड है, और 57 ग्राम का दोस्तों हमारा माउस है, यह फंक्त करनमें इसको अपने लैप्टब से कनेक्ट करने वाला हूँ, और से कनेक्ट करके मैं आपको यज़ आतनाओक़ तो भी आपको यहां पर एक green color का indicator मिलेगा दोस्तों यह बहुत अथी चीज़ा है काफी keyboard में miss कर देते हैं indicator इसमें है और दोस्तों आपका जो battery indicator भी दिया गया है जब आपके keyboard की battery जो खतम हो जाएगी तो यहां पर red color का indicate करेगा दोस्तों माउस के function में आपको बताता हूँ कि माउस के अंदर क्या क्या function है तो पहला है थ्री बटन hand, freely design, high speed optical mouse, with speed selection button, smooth roll wheel, changeable speed, 800-1200-600 CPI तो दोस्तों जो एक बटन दिया गया यह इससे आप अपने mouse की speed change कर सकते हैं 800-1200-600 CPI में और जो mouse का weight है दोस्तों वो है 57 gram दोस्तों चोटा सा प्यारा सा प्यानो finish के साथ आपको यह mouse मिलेगा काफ़ी अच्छी shining के साथ प्यानो finish के साथ ही मिलता है नीचे आपको यह eyeball की दोस्तों ब्रेंडिंग मिलती है और दोस्तों easy to handle है चोटा सा है ज्यादा बड़ा नहीं बलकी नहीं है चोटा सा है और दोस्तों पीछे इसके on off का button दिया गया यहाँ पर आप इसको on करेंगे तो एक on हो जाएगा और आप इसको off करेंगे तो ओफ हो जाएगा जब भी आपको यूज करना है तो इसे on कर लें otherwise इसको off रखेंगे जिससे आपके mouse की battery जो है वो save रहेगी और दोस्तों यहाँ पर जो यह आपका cell डालने की जंगए दी गई है यहाँ पर आपको nano transmission को रखने की जंगए भी दी गई है या तो आप keyboard के पीछे रख लें या फिर आप इसको यहाँ mouse के अंदर भी रख सकते हैं मैं आपको दिखाता हूँ कैसे वो space है दोस्तों मैंने इसको open कर दिया है और यह जो हमारा nano transmission होता है यह हम इसको यहाँ पर इसको इस तरीके से अंदर की तरफ डालके इस तरीके से और इसको वापिस से close कर सकते हैं इस तरीके से रख सकते हैं या तो आप दोस्तों इसको यहाँ रख सकते हैं ओके फ्रेंड्स तो मैं आपको कुछ टाइपिंग करके दिखाता हूँ इस PC के अंदर ओके दोस्तों जो इतनी सी टाइपिंग किये मुझे से पता चला कि उसके वर्ड्स हैं प्रेस करने में काफी सौफ्ट हैं आपको कोई दिकत नहीं आएगी प्रेस करने में मदब काफी अच्छे सौफ्टी और इजली हर बटन वर्क कर रहा है ओके फ्रेंड्स तो बात करते हैं कि हमें साइबोल मेजिकल डूटो को खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए दोस्तों ओल ओवर प्रोड़क्ट तो काफी अच्छा है आप इसको बिल्कुल खरीद सकते हैं और दोस्तों मैंने इसको 899 के अंदर खरीदा था अभी दोस करता है कि कैसा आता है तो दोस्तों ओल ओवर काफी अच्छा प्रोड़क्ट है यह बट दोस्तों सर्विस की कुछ जादा अच्छी उमीद मत करना अगर खराब होता है तो चेंज तो हो जाएगा बट कई बट जादा टाइम ले लेते हैं 15 दिन का नाम लेके 10 दिन का नाम मैना बर भी लगा देते हैं दोस्तों चेंज करने में क्योंकि मेरे एक दोस्त का खराब गुआ था तो चेंज होने में थोड़ा सा लंबा टाइम ले लिया था बाकी ओल ओवर प्रोड़क्ट काफी अच्छा है इतनी जल्दी खराब नहीं होने वाला है अगर बाई जांस क